नमस्कार, GSBDS में आप सभी का स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग modern history के प्रश्नों के विषय में बात करेंगे, खासकर गांधी युग से कैसे प्रश्न बनते हैं और किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, इसकी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। क्योंकि इधर जितने भी हमने हिस्ट्री के शोज़ किए हैं उन सारे हिस्ट्री के शोज़ में हमेशा बच्चों ने ये प्रश्न रखा है कि सर modern history शुरू कर दीजिए। तो modern history अभी शुरू होने में देर है, इसलिए आपको हम पहले प्रश्न दे दे रहे हैं और जब हम आपको modern history पढ़ाएंगे तो इसी प्रश्न से आप उन चीज़ों की तुलना कर सकते हैं कि क्लासेस से हमें क्या मिला और क्या नहीं मिला। आपको ध्यान इस बात का रखना है किसी भी सोर्स में कि उस सोर्स में हमें हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस, ज्योग्राफी जो भी पढ़ाई जाती है उससे हमें एग्ज़ाम के लायक क्या चीज़ें मिली और क्या चीज़ें नहीं मिली, क्या सतर्कता रखनी है, क्या चीज़ छोड़ना है और क्या चीज़ पढ़ना है, इस पे आप अपने आप को फोकस रखेंगे तो आपके लिए कोई भी एग्ज़ाम कठिन नहीं होगा। तो आइए बात कर लेते हैं आज के प्रश्नों की, और वो प्रश्न है गांधी युग से संबंधित। यहाँ पे पहला प्रश्न है जो कई एग्जामों में पूछा जा चुका है, वो है कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी की प्रवास स्थिति कितने समय तक के लिए था। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है वो है 20 वर्ष, दूसरा ऑप्शन है आपका 25 वर्ष, तीसरा ऑप्शन है आपका 30 वर्ष और चौथा ऑप्शन है आपका 22 वर्ष। तो यहाँ पर इस प्रश्न को जब हम देखेंगे तो पता चलता है कि गांधी जी 1890 में कब गए थे? 1890 में दक्षिण अफ्रीका गए और 1915 में वापस आए। तो इसे देखने पर अगर आप इसको घटाते हैं तो यहाँ बचता है 5 और 11 में से 9 गया 2, यानी कुल कितने वर्ष हो गए? 25 वर्ष। तो गांधी जी कितने वर्ष तक रहे बाहर? 25 वर्ष तक। तो यहाँ आपका ऑप्शन हो जाएगा 25 वर्ष। ये क्वेश्चन आपका पीसीएस में पूछा जा चुका है, एमपी पीसीएस में, साथ ही साथ बिहार पीसीएस में भी ये 2010 में क्वेश्चन आया हुआ है। और इसी तरह के क्वेश्चंस आज जो भी क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसके लिए आप ध्यान रख लीजिएगा कि SSC जितने तरह के एग्ज़ाम लेती है उन सारे तरह के एग्ज़ाम्स में, यानी SSC के ऑल एग्ज़ाम्स, सभी एग्जाम्स के लिए हम लोग इस पे चर्चा कर रहे हैं। यानी SSC जितने तरह के एग्जाम करवाती है उन सब में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उस प्रश्न का हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ provincial civil services, provincial civil services में भी जिस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं उसकी भी चर्चा हम लोग यहाँ करेंगे। साथ ही अभी जो नया एक वैकेंसी आई है यूपीपी यानी यूपी पुलिस की, तो उसकी भी चर्चा करेंगे कि उसमें कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज का जो ये थीम है ये तीन एग्ज़ाम को लेकर के बनाया गया है और इसी के आधार पर हम लोग आज का डिस्कशन रखेंगे। चलिए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न है, गांधी जी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में संघर्ष का पहला दौर कौन सा था? तो इसे मिटा देते हैं। दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के संघर्ष का प्रथम दौर कौन सा था? यहाँ पर चार ऑप्शन आपके दिए जाएंगे और वो चार ऑप्शन हैं 1890 से 1900 तक, ये आपका पहला ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है 1894 से 1900 तक, तीसरा है 1892 से 1900 तक और चौथा है 1895 से 1900 तक। यहाँ पे एक ऑप्शन जो है वो 1920 तक है, ये वाला ऑप्शन जो है आपका 1920 तक है। ठीक है, तो इस तरह का ये एकदम हम ओरिजिनल क्वेश्चन लिए हैं। ये क्वेश्चन आपका पूछा है सीरियस 2010 का, ये है आपका सीरियस 2010 का में ये क्वेश्चन आया हुआ था। और यहाँ आपको बताना है कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के संघर्ष का प्रथम दौर कौन सा था। तो यहाँ पे गांधी जी 1890 में प्रवास किए और वहाँ पर लगभग जो संघर्ष उन्होंने किया वो 1900 तक उनका संघर्ष चला, यानी 1894 से लेकर के 1900 तक, और 1900 के बाद 1915 में वो भारत की तरफ रुख कर लिए। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो आंसर हो गया 1894 से 1900 तक का जो दौर था वो प्रथम संघर्ष का गांधी जी के लिए था। अगला क्वेश्चन है, हमें लगता है कि ये क्वेश्चन लिखते हुए ही आप लोग उत्तर बता देंगे, लेकिन ये क्वेश्चन आपका बिहार पीसीएस में पूछा है इसलिए लिखना जरूरी है।
दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी भारत कब लौटे थे? अब देखिए यहाँ पे हमें ऑप्शन देने की ज़रूरत नहीं है, हमें पूरा यकीन है कि आप सभी इसका सही जवाब दे लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हम सीधे सीधे लिख दे रहे हैं 1915 एडी में, नहीं ईस्वी में। गांधी जी भारत कब लौटे? 1915 ईस्वी में उन्होंने भारत की तरफ प्रस्थान किया। यहाँ पर एक क्वेश्चन है साबरमती आश्रम के बारे में, तो उसकी भी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। गांधी जी ने भारत आकर साबरमती आश्रम बनाया, यह आश्रम कहाँ स्थित है? ठीक है, क्वेश्चन ये है कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना की, वह स्थान जहाँ पे साबरमती आश्रम बनाया गया था वो कहाँ है? तो हम ऑप्शन इसमें देखते हैं और उस ऑप्शन के हिसाब से जवाब आपको देना होगा। अपने से कुछ नहीं बनाना होगा कि हाँ हम प्री माइंडेड हैं, यही आंसर होना चाहिए। इस तरह के क्वेश्चन जब पूछे जाते हैं तो आपके पास जब कई ऑप्शन होते हैं, कई उत्तर होते हैं, तो हमेशा पूछ लेना चाहिए कि ऑप्शन क्या है, उस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है। क्योंकि साबरमती आश्रम की स्थापना से संबंधित बहुत सारे आंसर दिमाग में हैं। जैसे साबरमती नदी की बात आ गई है, नदी की बात के बाद फिर राज्य आ गया, राज्य के बाद फिर जिला आ गया। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है, किसकी क्या ऑप्शन दिया है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है अहमदाबाद, बिहार, मद्रास, केरल। आपको ये बताना है कि गांधी जी ने भारत आकर के जो साबरमती आश्रम बनाया था वो आश्रम कहाँ स्थित है। तो यहाँ पर आपका जो जवाब होगा वो होगा बिहार में था नहीं, मद्रास से उनका कोई मतलब ही नहीं है, केरल से कोई भी मतलब नहीं है, तो उनका आश्रम जो था वो अहमदाबाद में था। अहमदाबाद में उन्होंने अपना साबरमती नदी के किनारे उन्होंने आश्रम बनाया था और इस वजह से इस आश्रम का नाम साबरमती आश्रम पड़ा। ठीक है, यहाँ पर एक क्वेश्चन और देखते हैं। प्रश्न है, भारत में लागू काला कानून किस नाम से जाना जाता था? आपको ये बताना है कि भारत में जब गांधी युग का समय था, गांधी जी जब आंदोलन कर रहे थे भारत को आज़ाद कराने के लिए, तो उस समय काला कानून लागू हुआ था। उस काला कानून को, जो कानून लागू हुआ था वह किस एक्ट के नाम से जाना जाता था? तो यहाँ पे रौलट एक्ट, भारतीय अधिनियम 1935, क्राउन एक्ट और चौथा ऑप्शन था इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो भारत में जो लागू हुआ था काला कानून, वह कानून सर सिडनी रॉलट ने लागू किया था और सर सिडनी रॉलट के नाम पर ही उस कानून का नाम पड़ा था रॉलट एक्ट। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो होगा रॉलट एक्ट। इस रॉलट एक्ट को लागू किसने किया था? Sir Sidney Rowlatt. Sir Sidney Rowlatt ने यह कानून बनाया था और सर सिडनी रॉलट के ही नाम पर इस कानून का नाम रॉलट एक्ट पड़ा और इसी कानून के चलते जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो ये सारी व्यवस्था को देखते हुए इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं और उन्हीं क्वेश्चन का हमें अभ्यास करना है। तो इस पे एक क्वेश्चन और है, चलिए ये क्वेश्चन एक जो और क्वेश्चन बन रहा है वो भी देख लेते हैं, इसी में बना लेते हैं। भारत में लागू काला कानून काला कानून को भारतीयों ने अन्य क्या नाम दिया था? आपको ये बताना है कि भारत में लागू काला कानून जो था, भारत में लागू काला कानून को भारतीयों ने अन्य क्या नाम दिया था। यहाँ पे हम कुछ नाम लिख रहे हैं। काला कानून, दूसरा नो अपील, नो दलील और नो वकील, तीसरा नो वकील, चौथा जो है वो है पब्लिक सेफ्टी बिल। ठीक है, अब यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आंसर है ए 1 और 2, बी 2 और 3, सी 1 और 3, डी सभी। आपको ये बताना है कि जो भारत में लागू काला कानून था उसे कई नामों से जाना जाता था, तो उसमें इनमें से कौन सा है जिसे जाना जाता था, उस समय लोग, भारतीय लोग उसे पुकारते थे। तो यहाँ पर जो भारत में काला कानून था, इसके पहले क्वेश्चन में भी हम लोगों ने डिस्कस किया कि काला कानून को क्या कहा जाता था, रॉलट एक्ट। ठीक है, रॉलट एक्ट को ही क्या कहा जाता था, काला कानून। और रॉलट एक्ट को ही कहा जाता था नो अपील, नो दलील, नो वकील। यानी रॉलट एक्ट में ये व्यवस्था की गई थी कि अगर कोई भी व्यक्ति आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त रहता है तो उसे तुरंत गिरफ्तार किया जाएगा और गिरफ्तार करने के बाद न तो वो वकील रख सकता है, न तो अपनी दलील दे सकता है और न ही वो कहीं उच्च न्यायालय में उससे जिस न्यायालय में उसे पेश किया गया है उसे उससे ऊंची अधिकारिता वाले न्यायालय में भी वह अपील नहीं कर सकता है। इसीलिए इसे काला कानून कहा गया था। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा 1 और 2। ठीक है, तो ये प्रश्न आपका पीसीएस, यूपी पीसीएस में पूछा गया था 2005 में। तो ये क्वेश्चन आप इस तरीके से आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन कैसे बनते हैं और उस प्रश्न को कैसे सॉल्व किया जाता है।
ठीक है, अब आइए देखते हैं अगला क्या प्रश्न बनता है। रॉलट एक्ट कब पारित किया गया? ये आपका SSC का प्रश्न है, इसमें आपको सीधे जवाब देना है। ऑप्शन जो आपका है वो है पहला ऑप्शन 22 मार्च 1919, दूसरा ऑप्शन है 21 मार्च 1919, तीसरा है 21 अप्रैल 1919 और चौथा ऑप्शन है 23 मार्च 1919। यहाँ आपको अब बताना है कि किस समय रॉलट एक्ट पास हुआ था। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है 21 मार्च 1919। रॉलट एक्ट कब पास हुआ था? 21 मार्च 1919 को। तो ये आपका सही जवाब हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न है जलियांवाला बाग हत्याकांड कब घटित हुआ? तो यहाँ पे अगला प्रश्न लिख लेते हैं। प्रश्न है जलियांवाला बाग की घटना कब घटित हुई थी? यहाँ पर आपको प्रश्न क्या है, जलियांवाला बाग की घटना कब घटित हुई थी? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिया जा रहा है उसी ऑप्शन के आधार पे आपको चिन्ह लगाना है। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है वो है 19 अप्रैल 1919, दूसरा ऑप्शन है 13 अप्रैल 1919। ठीक है, ये दो ऑप्शन हुआ आपका। तीसरा ऑप्शन है 21 मार्च 1919 और चौथा ऑप्शन है 21 फरवरी 1919। तो यहाँ पर <clears throat> बहुत ज़्यादा शंका नहीं है, सब लोगों को लगभग ऐसे प्रश्न याद रहते हैं और इस प्रश्न में कहीं कोई गलती जल्दी करता नहीं है। तो 13 अप्रैल 1919 जो सही आंसर है वो क्या है, 13 अप्रैल 1919। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाले बाग में, जलियांवाला बाग कहाँ है?
जलियांवाला बाग कहाँ है? अमृतसर में है। और अमृतसर में ही रौलट एक्ट कानून लागू हुआ था और रौलट एक्ट कानून के माध्यम से ही सारे क्रांतिकारियों को रोका जाना था, लेकिन वहाँ पर यह घटना घटित हुई जो एक अमानवीय घटना थी और इस अमानवीय घटना में बहुत सारे लोग मारे गए थे और उनको शहीदी का दर्जा मिला। तो इस तरह से आप यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उस क्वेश्चन का जवाब कैसे ऑप्शन के रूप में दिया रहता है और आपको किन किन चीज़ों की सावधानी बरतनी है। यहाँ पर आप इस प्रश्न में देख रहे हैं 2 अप्रैल की तिथि है, 1 मार्च की तिथि है, 1 फरवरी की तिथि है, बाकी 1919 चारों ऑप्शन में है। तो जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर केवल हमारे दिमाग में ये रहता है 1919। ज़्यादा अगर हमने ध्यान में रखा तो क्या रखा, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? अप्रैल 1919। अब अप्रैल 1919 की घटना हम केवल अपने दिमाग में रख रहे हैं, लेकिन डेट अगर नहीं याद है पूरी तरीके से तो ये गलत हो जाएगा। इसलिए आपको डेट भी याद रखना है और डेट क्या है? 13 अप्रैल 1919। ठीक है, केवल अप्रैल ही ध्यान में नहीं रखना है, अप्रैल के साथ साथ आपको तारीख भी याद रखनी है। ठीक, तो चलिए अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न जो आपका बन रहा है, क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दिल्ली में हुए खिलाफत आंदोलन के अध्यक्ष कब चुने गए थे? क्वेश्चन हम लिख लेते हैं, महात्मा गांधी खिलाफत आंदोलन में, यानी आपको बताना है कि महात्मा गांधी जो थे वो खिलाफत आंदोलन के कर लीजिए, खिलाफत आंदोलन के अध्यक्ष कब चुने गए थे? पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा ऑप्शन। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन जो दिया हुआ है आपका, पहले से दिया हुआ है, वो दिया हुआ है आपका 1919, 1920, 1923 और 1924। तो गांधी जी खिलाफत आंदोलन को उस समय शुरू करना चाह रहे थे जब अंग्रेजों ने अपनी रणनीति बदलनी शुरू कर दी थी और रणनीति बदलने के बाद हिंदू और मुस्लिम कार्ड खेलना चाह रही थी और हिंदू मुस्लिम कार्ड पर इन्होंने राजनीति शुरू कर दी अंग्रेजों ने, और इस राजनीति का लाभ उठा करके गांधी जी मुस्लिम को अपने पक्ष में किए और अपने पक्ष में करने के बाद एक बड़ा आंदोलन करने के लिए अपने आप को तैयार कर लिया। तो इस समय जब वह हिंदू और मुस्लिम को एक कर रहे थे तो उस समय मुस्लिम जो लोग थे वो लोग खिलाफत आंदोलन चला रहे थे अंग्रेजों के विरुद्ध, और इधर से गांधी जी अपना सपोर्ट दे करके उन्हें आगे बढ़ाए। तो ये उन्हें जब आगे बढ़ाए तो ये मामला 1919 का है। तो 1919 में गांधी जी खिलाफत आंदोलन के अध्यक्ष चुने गए थे। इसकी पूरी चर्चा हम लोग modern history में करेंगे और काफ़ी इंटरेस्टिंग चर्चा है। आपको बताएंगे क्यों हुआ था खिलाफत आंदोलन, क्या था रहस्य। अभी बता देंगे तो फिर वो क्लास लेने में मज़ा नहीं आएगा। अगला प्रश्न है, हमारा एक ही लक्ष्य है स्वाधीनता। यहाँ पर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि हमारा एक ही लक्ष्य है स्वाधीनता, यह किसने कहा था? प्रश्न है, हमारा एक ही लक्ष्य है स्वाधीनता, यह कथन किसका है? ठीक है, पहला ऑप्शन जो इसमें दिया है वो ऑप्शन दिया है। अब देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन हम लिखने जा रहे हैं वो बिल्कुल कंफ्यूजिंग है, क्योंकि हर लोगों ने वो जो कथन है स्वाधीनता का वो दिया है, लेकिन यहाँ पर आपको देखना है कि हमारा एक ही लक्ष्य है स्वाधीनता, इस वर्ड को किसने कहा था। तो यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है वो है गोखले, दूसरा ऑप्शन है तिलक, तीसरा ऑप्शन है नेहरू और चौथा ऑप्शन है गांधी जी। ठीक है, तो हमारा एक ही लक्ष्य है स्वाधीनता, यह नेहरू के दिमाग की उपज थी और नेहरू ने ही इसे सबसे पहले रखा था। तो यहाँ पर स्वाधीनता शब्द की बात करने वाले गोखले भी थे, तिलक भी थे, लेकिन नेहरू ने इसको इस रूप में कहा कि हमारा एक ही लक्ष्य है स्वाधीनता। तो यहाँ पर जो सही एकदम एक्यूरेट ऑप्शन होगा वो होगा जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, चलिए एक प्रश्न और ले लेते हैं।
प्रश्न है, बंगाल विभाजन एक निर्मम भूल है। बंगाल विभाजन एक निर्मम भूल है, यह कथन किसका है? देखिए, अब थोड़ा सा जो नया पैटर्न आया है उसमें इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाइए इस तरह के क्वेश्चंस के लिए। तो हम आपको एक ऐसा ऑप्शन उपलब्ध करवा रहे हैं जिसमें कि आपको चीज़ें रटनी नहीं पड़ेगी, हम खुद क्वेश्चन तैयार करके आपको दे दे रहे हैं और इस क्वेश्चन को आप सरल भाषा में कहें तो याद कर लीजिएगा या थोड़ा सा दुरूह कठिन भाषा में कहें तो रट्टा मार लीजिएगा। और यही क्वेश्चन हमेशा इधर उधर घुमा फिरा करके पूछे जाते हैं, इसमें कहीं कुछ अलग नहीं होता है। तो बंगाल विभाजन एक बेहद निर्मम भूल थी, यह ऑप्शन चलिए देखते हैं क्या है। ऑप्शन के रूप में है गोखले, रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस और चौथा गांधी जी। आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा व्यक्ति है जिसने कहा था बंगाल विभाजन एक निर्मम भूल है। क्या गोखले थे, क्या रविंद्रनाथ टैगोर थे, क्या सुभाष चंद्र बोस थे या क्या गांधी जी थे? क्योंकि जब बंगाल विभाजन हुआ था तो इन सब लोगों ने ही इसमें शिरकत की थी और शिरकत करने के साथ साथ रविंद्रनाथ टैगोर ने तो वंदे मातरम गाते हुए राखी दिवस तक मनाया था। लेकिन अब आपको ये देखना है कि बंगाल विभाजन के ऊपर किसका सेंटेंस है कि यह एक निर्मम भूल है। बंगाल विभाजन, ये लाइन आपको ध्यान देना है, ये किसने कहा था। अक्सर जब हम कुछ चीज़ें पढ़ते हैं, आप हमेशा हमारा जब भी हमारा लेक्चर होता है हिस्ट्री का या पॉलिटी का, तो उसमें इन चीज़ों पे बहुत ध्यान दिया करिए कि जो वर्डिंग बोली जाती है वह वर्डिंग भी आप सोच करके उसे नोट कर लीजिए या उसे सुन करके नोट कर लीजिए, या जब हम उसे दोहरा रहे हों तो उसे नोट कर लीजिए, क्योंकि ऐसे प्रश्न वहाँ पर हमेशा बनते हैं और ऐसी कोई भी दूसरा तरीका नहीं है, दूसरी युक्ति नहीं है कि जिसमें आप उन चीज़ों को इग्नोर कर दें।
दूसरा क्या तरीका है, अगर आप नोट नहीं करेंगे तो बार बार आपको वीडियो देखना पड़ेगा, और ये तो हो सकता है आसान है कि एक बार आप वीडियो डाउनलोड कर लें फिर बाद में उसे चला चला करके देखते रहें, आपका डेटा खर्च नहीं होगा। लेकिन बार बार देखने से आपका फिर वो समय नुकसान होगा और जो चीज़ आप कॉपी कलम में नोट करते चलेंगे वो चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहेंगी। जब कहीं कोई दिक्कत आएगी तो ही आप वीडियो क्लिक करके देख सकेंगे। आपको इतनी सुविधा दे दी गई है इस चैनल के माध्यम से ताकि आप प्रश्न, उसकी प्रकृति और उसका जो सब्जेक्ट है उन चीज़ों के बारे में खूब अच्छे तरीके से सलूशन पा सकें। तो यहाँ पर जो बंगाल विभाजन एक निर्मम भूल है, यह कथन कहने वाले व्यक्ति थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए एक प्रश्न और ले लेते हैं। ये प्रश्न भी बंगाल विभाजन पे है, लेकिन बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है ये, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। क्वेश्चन ये है कि लिख देते हैं, भारत में मेरी दो पत्नियां हैं। वाकई मतलब बड़ा अजीबोगरीब क्वेश्चन है। कह रहा है व्यक्ति कि भारत में मेरी दो पत्नियां हैं, निश्चय ही मुसलमान पत्नी मुझे बेहद प्रिय है। दूसरा वाक्य इन्होंने क्या लिखा? निश्चय ही मुसलमान पत्नी मुझे बेहद प्रिय है। अब आपको बताना है यह कथन किसका है। पहला ऑप्शन गांधी जी, दूसरा ऑप्शन मोतीलाल नेहरू, तीसरा ऑप्शन लॉर्ड कैनिंग और चौथे ऑप्शन में है ब्रूम फायर्ड फुल्लर। आपको बताना है कि यह कथन भारत में मेरी दो पत्नियां हैं, निश्चय ही मुसलमान पत्नी मुझे बेहद प्रिय है, ये किसने कहा था? गांधी जी ने। क्या गांधी जी ऐसा कथन कभी करते थे कि हिंदू और मुसलमान दो पत्नियों की बात कर रहे हों?
क्या मोतीलाल नेहरू इस प्रश्न को उठा सकते थे या लॉर्ड कैनिंग इस प्रश्न को किए थे? तो आपको ये थोड़ा सा प्रश्न कठिन लगेगा, लेकिन यहाँ पर हम ऑप्शन आपको दे चुके हैं। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है इसमें गांधी जी नहीं है, मोतीलाल नेहरू नहीं है, लॉर्ड कैनिंग नहीं है। ये कथन है ब्रूमफाइल्ड फुल्लर की, और जो ब्रूमफाइल्ड फुल्लर थे वो बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। ये कौन थे? बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर। ठीक है, तो बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर ब्रूमफाइल्ड फुल्लर थे। क्या नाम था उनका? ब्रूमफाइल्ड फुल्लर। चलिए एक प्रश्न और बंगाल विभाजन पे कर लेते हैं। प्रश्न आप नोट करते चलिए, इसीलिए हम बोर्ड पर ये प्रश्न कर रहे हैं ताकि आप साथ ही साथ प्रश्न नोट करते चलें, क्योंकि अगर आपको पीडीएफ फॉर्म में दिया जाएगा तो वो केवल कॉपी में ही रह जाएगा, उसका कोई विशेष फ़ायदा नहीं होता है। और जैसे जैसे आप चीज़ों को पढ़ते जाते हैं वो लंबे समय तक याद रहता है। और ख़ासकर विद्यार्थी जीवन जो होता है उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि हर एक चीज़ नोट करना है, लिखना है। लिखने से ही चीज़ें लंबे समय तक याद रहती हैं। तो अगला प्रश्न है कि यह कथन किस व्यक्ति से संबंधित है? ठीक है, जो कथन है वो क्या है? बंगाल विभाजन। क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन हमारे घाव पर नमक के समान है। ये है कथन, बंगाल विभाजन हमारे घाव पर नमक के समान है। आपको बताना है कि यह कथन किसका है। पहला।
ब्रूमफाइल्ड, दूसरा गोखले, तीसरा टैगोर और चौथा ऑप्शन है गांधी जी। आपको बताना है कि बंगाल विभाजन हमारे घाव पर नमक के समान है, यह कथन किसने कहा है? आपको क्या बताना है कि बंगाल विभाजन हमारे घाव पर नमक के समान है। इसका मतलब है कि जो लोग क्रांति से संबंधित थे, क्रांतिकारी थे, उन्हीं में से किसी का नाम यहाँ पर होना चाहिए, अथवा जो सत्याग्रह चला रहे थे अथवा सत्याग्रह के लिए प्रयासरत थे, उनका नाम यहाँ पर हो सकता है। तो ब्रूमफाइल्ड, चूँकि हमने आपको पहले ही बता दिया कि ये बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, तो इनका इस कथन से लेना देना कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि इनको घाव हो जाए या सड़ जाए उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इन्होंने तो विभाजन करना ही करना है। तो ये नाम खत्म कर दीजिए, ये नहीं कह सकते हैं। दूसरा गोखले, तीसरा टैगोर और चौथा गांधी जी। अब यहाँ पर तीनों आपके दिमाग में ये क्वेश्चन घुमाएंगे कि आखिर कौन है। तो राइट आंसर आपका जो जाएगा वो किस पे चला जाएगा? गांधी जी पे। जबकि गांधी जी इतना बड़ा कथन इस समय नहीं कर पा रहे थे, तो इसलिए गांधी जी का भी नाम यहाँ से हटा देना है। अब बचे टैगोर, जिन्होंने बंगाल विभाजन का पुरजोर विरोध किया था, कई गीत लिखे थे, राखी दिवस मनवाया था, बहुत सारी सभाएं की थीं। तो क्या टैगोर इसके लिए जिम्मेदार थे इस कथन के लिए? तो यहाँ पे पता चलता है कि टैगोर विरोध किए थे, कोई स्पेशल कमेंट नहीं किए थे। अब बचे कौन? गोखले। तो यहाँ पर जो गोपाल कृष्ण गोखले थे, गोपाल कृष्ण गोखले ही सही आंसर आपका माना जाएगा, क्योंकि गोपाल कृष्ण गोखले जो शांति व्यवस्था लेकर के चलते थे। यहाँ पे लाल बाल पाल जो थे ये जो थे एक्सट्रीमिस्ट थे, और गोपाल कृष्ण गोखले जो थे वह शांति व्यवस्था लेकर के चलते थे, यानी ये सत्याग्रह में विश्वास रखते थे, यह शांति में विश्वास रखते थे। तो इसलिए जब बंगाल का विभाजन हुआ तो इन्होंने कहा कि हमारे पास तो वैसे ही घाव थे और उस घाव पे बंगाल विभाजन करके इन्होंने नमक छिड़क दिया है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, तो ये आपका आंसर सही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन कब रद्द किया गया? ठीक है, ऑप्शन है 1911, दूसरा 1912, तीसरा 1913 और चौथा 1915। तो यहाँ पर जो बंगाल विभाजन था वह रद्द किया गया था 1911 में, क्योंकि 1911 में दिल्ली दरबार हुआ था और दिल्ली दरबार में ही बंगाल विभाजन रद्द किया गया था। और यहाँ पर दिल्ली दरबार में एक परिवर्तन और हुआ था, इसको हम क्वेश्चन के माध्यम से भी बता दे रहे हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा 1911। अगला प्रश्न है, दिल्ली दरबार में भारत की राजधानी कहाँ बनाने का प्रस्ताव दिया गया? यानी कि 1911 में जब दिल्ली दरबार हुआ था तो ये कहा गया कि भारत की जो राजधानी है उसे ट्रांसफ़र कर दिया जाए। तो इस बात का प्रस्ताव दिया गया कि भारत की राजधानी कहाँ बनाई जाएगी। तो यहाँ पे आपको जो ऑप्शन दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है कलकत्ता, दूसरा दिल्ली, तीसरा मुंबई और चौथा मद्रास। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दिल्ली। यानी जो दिल्ली दरबार 1911 में किया गया था, तो दिल्ली दरबार में राजधानी जो थी वह कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफ़र की गई थी। तो ये इसे ध्यान रखिएगा कि दिल्ली दरबार के ही माध्यम से जो ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम आए हुए थे, जॉर्ज पंचम ने इस बात का प्रस्ताव रखा था और उस समय के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने कहा कि 1912 में जो हमारी नई राजधानी होगी वो कलकत्ता से ट्रांसफ़र होकर के कहाँ आ जाएगी, दिल्ली आ जाएगी। तो इस प्रश्न को आप याद रखिएगा। तो इस पे अभी जो तो हमने दो बातें बोली हैं उस पर भी एक प्रश्न बना देते हैं ताकि वो चीज़ें आपको याद रहे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, दिल्ली दरबार के समय भारत के वायसराय कौन थे? पहला लॉर्ड कैनिंग, दूसरा लॉर्ड माउंटबेटन, तीसरा लॉर्ड हार्डिंग और चौथा ऑप्शन है यहाँ पे लॉर्ड हार्डिंग सेकंड। आपको बताना है कि जिस समय दिल्ली दरबार आयोजित किया गया था और मैरी, महारानी मैरी और जॉर्ज पंचम भारत आए हुए थे, तो उस समय जो भारत के वायसराय थे वो कौन थे? तो उस समय जो वायसराय थे, क्या वह लॉर्ड कैनिंग थे, क्या वह लॉर्ड माउंटबेटन थे? अब यहाँ पे एलिमिनेटिंग मेथड अपनाइए। दिल्ली दरबार कब हुआ था? 1911 में। तो 1911 में लॉर्ड माउंटबेटन का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये कब आए थे? भारत विभाजन के समय 1947 के पहले आए थे, तो लॉर्ड माउंटबेटन का नाम यहाँ से हटा दीजिए। अब आता है लॉर्ड कैनिंग, तो ये थे ही नहीं। लॉर्ड हार्डिंग और लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय में आपको ये तय करना है कि कौन कब कब था। तो यहाँ पे फिलहाल अभी हम आंसर बता दे रहे हैं, बाकी जब हम आगे पढ़ेंगे तो इसको पूरा विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है, सही ऑप्शन है लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। ठीक है, ऐसा क्यों कहा कि बाद में इसको पूरा विस्तृत बताएंगे, पूरा कालक्रम के हिसाब से हम सारे वायसराय को बताएंगे, तो उसमें आपको ये सारी चीज़ें और क्लियर होती चली जाएंगी। फिलहाल अभी आंसर कैसे पकड़ना है और आंसर का सही कैसे अंदाज लगाना है, इस चीज़ को हम लोग पहले सीख लें, फिर उसके बाद फैक्ट सीखेंगे। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन के समय निम्न में से किस प्रसिद्ध नेता ने संन्यास ले लिया था? आपको ये बताना है कि जिस समय बंगाल विभाजन हुआ था उस समय निम्नलिखित में से कौन से ऐसे नेता थे जिन्होंने अपनी सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया था। तो उसमें पहला नाम आता है बिपिन चंद्र पाल, दूसरा नाम आता है लोकमान्य तिलक, तीसरा नाम आता है गोखले, चौथा नाम आता है गांधी जी। ठीक है, तो बंगाल विभाजन के समय कौन से नेता थे जिन्होंने संन्यास ले लिया था अपनी सक्रिय राजनीति से? तो नीचे से चलते हैं। गांधी जी का इससे कोई लेना देना नहीं था क्योंकि गांधी जी आज़ादी के बाद तक अपनी राजनीति में सक्रिय भूमिका निभाते रहे हैं, तो यहाँ पे गांधी जी का नाम हटा देते हैं। गोखले का नाम है ही नहीं क्योंकि बंगाल विभाजन के बाद भी गोखले का वर्चस्व रहा है, गांधी जी के साथ रहा है, तो इसलिए ये भी नहीं है। तिलक 1920 तक ये सक्रिय रहे हैं, तो इनका भी नाम यहाँ पर उचित नहीं पड़ता। बचे कौन? बिपिन चंद्र पाल। तो यहाँ पर बंगाल विभाजन के समय जो प्रसिद्ध नेता संन्यास लिए थे वो थे बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। यहाँ पर दो लोगों का नाम आता है, एक आता है बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। ये दो लोग अपनी सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिए थे। तो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे हमेशा ध्यान रखिएगा। चलिए एक प्रश्न और ले लेते हैं। प्रश्न है, अरुंडेल कमेटी का निर्माण किस प्रयोजन से किया गया था? ठीक है, यहाँ पर चार ऑप्शन आपको मिलेंगे। अरुंडेल कमेटी, आपको हम बता दें अरुंडेल कमेटी ये उसी समय गठित की गई थी जब आपका बंगाल विभाजन हुआ था। तो बंगाल विभाजन के बाद अरुंडेल कमेटी का निर्माण किया गया, लेकिन इसका प्रयोजन क्या था हमें ये जानना है। तो पहला जो ऑप्शन होगा वो होगा सामाजिक सुधार के लिए, दूसरा राजनैतिक सुधार के लिए, तीसरा दोनों राजनैतिक प्लस सामाजिक। ठीक है, चौथा ऑप्शन है धार्मिक सुधार के लिए। तो आपको ये बताना है कि अरुंडेल कमेटी का जो निर्माण किया गया था वो किस प्रयोजन से किया गया था। यहाँ पे आपको बता दें अरुंडेल कमेटी लॉर्ड मिंटो की देखरेख में 1906 में बनाया गया था। कब बनाया गया था? 1906 में लॉर्ड मिंटो की देखरेख में बनाया गया था। और इसमें जो मेन कमेटी के जो मुखिया थे उनका नाम था A.T. Arundale. क्या नाम था? A.T. Arundale. तो A.T. Arundale के नाम से ही इस कमेटी का नाम पड़ा था अरुंडेल कमेटी। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि A.T. Arundale किसके शासनकाल में थे? लॉर्ड मिंटो के। और लॉर्ड मिंटो ने 1906 में अरुंडेल कमेटी का निर्माण करवाया था जो राजनैतिक सुधारों से संबंधित था। तो यहाँ पर जो सबसे सही ऑप्शन होगा वो होगा राजनैतिक सुधार, क्योंकि यह सामंतों की समिति बनाए जाने की यहाँ पे सिफारिश की गई थी और बंगाल विभाजन को खत्म कर देने की सिफारिश थी। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें एक साथ लाने की, ताकि यहाँ पे जो भी राजनैतिक उठापटक है, राजनैतिक अनिश्चितता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर समाप्त हो जाएं। तो इसके लिए ये सब व्यवस्था बनाई गई थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, गांधी जी का दांडी यात्रा कब समाप्त हुई। यहाँ पर आपको ये बताना है कि गांधी जी ने दांडी यात्रा शुरू किया और दांडी यात्रा तो शुरू किया, और जब दांडी यात्रा शुरू हुआ तो वो हुआ आपका 12 मार्च 1930 को, लेकिन कब ख़त्म हुआ ये आपको डेट बताना है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन कभी कभी इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं डेट वाले, तो इसका भी अभ्यास आपको थोड़ा सा होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दे दे रहे हैं 6 अप्रैल 1920, दूसरा ऑप्शन है 6 मई 1919, तीसरा ऑप्शन है 6 मार्च 1920 और चौथा ऑप्शन है 20 अप्रैल 1920। अब यहाँ पर देखिए 1919 जो आपका ऑप्शन दिया है वो तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमने पहले ही बता दिया कि 12 मार्च 1930 को ये शुरू हुआ था। तो इसका मतलब अगर ये हम प्रश्न देखें तो ये प्रश्न क्या है, पूरी तरह से गलत है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, 30। ये प्रश्न है गांधी जी की दांडी यात्रा कब समाप्त हुई। तो यहाँ पर आपको बताना है, क्योंकि गांधी जी की दांडी यात्रा जो शुरू हुई थी वो शुरू हुई थी 12 मार्च 1930 को, लेकिन आपको बताना है कि गांधी जी की दांडी यात्रा कब समाप्त हुई। तो यहाँ पर हम पहला ऑप्शन जो ले रहे हैं वो ले रहे हैं 12 मार्च 1930, दूसरा ऑप्शन है 12 अप्रैल 1930, तीसरा ऑप्शन आपका जो है वो तीसरा ऑप्शन है 6 अप्रैल 1930 और चौथा ऑप्शन है आपका 18 अप्रैल 1930। अब देखिए यहाँ पे सारे 1930 के ही ऑप्शन हैं और अप्रैल और मार्च में है, तो 12 मार्च 1930 तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, क्योंकि यह क्या था, दांडी यात्रा शुरू करने की तारीख थी, तो इसे आप हटा दीजिए। ठीक है, इसके बाद बचा 12 अप्रैल, 6 अप्रैल या 18 अप्रैल। तो हमेशा ध्यान रखिए 12 के आधा 6, यानी 12 तारीख को इन्होंने शुरू किया था मार्च में, तो उसका आधा यानी 12 का आधा 6 और महीना बीत गया था, तो इसका मतलब है 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी की दांडी यात्रा समाप्त हो गई थी। तो गांधी जी की दांडी यात्रा कब समाप्त हुई थी? 6 अप्रैल 1930 को हुई थी। ठीक है, तो आज हम लोगों ने देखा कि गांधी जी से संबंधित और बंगाल विभाजन से संबंधित कुछ प्रश्न कैसे आपके बनते हैं। इसी तरीके से आपको modern history में समय समय पर प्रश्न की पूरी एक रूपरेखा इस चैनल के माध्यम से हम देते रहेंगे। साथ ही साथ जब हमारा जो medieval history का पार्ट चल रहा है या फिर जो एंशिएंट हिस्ट्री का पार्ट चल रहा है, उसमें जो भी पार्ट जल्दी से ख़त्म हो जाता है या पॉलिटी ख़त्म हो जाता है, तो उसके बाद हम लोग modern history की तरफ चलेंगे और modern history को क्रम से हम लोग आगे पढ़ते चलेंगे। वो क्रम शुरू होगा आपका औरंगजेब के शासन के बाद। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। क्वेश्चंस आपको जहां से मिल रहे हैं, चाहे वो ऐप से मिले, चाहे आपको पेपर से मिले, चाहे अनसॉल्व से मिले, क्वेश्चन आपको इकट्ठा करना है। और क्वेश्चन इकट्ठा करने के साथ साथ क्वेश्चन गलत है या क्वेश्चन सही है, ऑप्शन के हिसाब से उस पर आंसर देने की कोशिश करते रहना है। अगर आप किसी ऑप्शन को नहीं कर पाते हैं, किसी क्वेश्चंस को नहीं कर पाते हैं, ऑप्शन समझ में नहीं आता है, तो हम आपके साथ हैं। आप कभी भी किसी भी समय मेल पर वह क्वेश्चन यानी वो प्रश्न भेज करके आप सही आंसर प्राप्त कर सकते हैं। इसमें कहीं कोई आपको दिक्कत महसूस नहीं होगी। आप जीएस और डीएस में हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Adda247।